इस वीडियो के अंदर गाइस हम लोग बात करने वाले हैं section 8 company के बारे में। Section 8 company के बेनिफिट्स क्या है ओवर the trust और द सोसाइटी, क्या क्या रिक्वायरमेंट्स रहती है, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए होते हैं, क्या क्या प्रोसेस रहता है कंपनी को बनाने का, कितना खर्चा लगेगा, कितनी कॉस्ट आएगी, उसके एनुअल कंप्लायंसेस वगैरह क्या होते हैं, ये सारी चीज़ जानने को मिलेगी आपको इस वीडियो के अंदर। तो गाइस पूरा वीडियो यहाँ पे जरूर देखिएगा। तो गाइस सबसे पहले बात करते हैं हम लोग Section 8 Company की। Section 8 Company आखिर होती क्या है? तो देखिए इंडिया के अंदर कोई भी अगर जो एनजीओ होता है उसको तीन टाइप से हम लोग रजिस्टर कर सकते हैं। एक हम लोग ट्रस्ट के अंदर रजिस्टर कर सकते हैं, एक हम लोग बेसिकली सोसाइटी बना सकते हैं और एक हम लोग Section 8 कंपनीज बना सकते हैं। तो देखिए अगर मैं बेनिफिट की बात करूं ओवर द ट्रस्ट और सोसाइटी की, Section 8 के मेनली यहाँ पे क्या बेनिफिट्स होते हैं। पहली चीज़ तो ये, अगर आप एक वाइड रेंज ऑफ एक्टिविटीज़ करना चाहते हैं, मान लीजिए आप चैरिटी भी करना चाहते हैं, आप स्कूल भी चला रहे हैं, आप हॉस्पिटल भी चला रहे हैं, इसके अलावा आप बहुत सारी एक्टिविटीज़ वगैरह कर रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें जो है बहुत ही ईजी तरीके से Section 8 Company के अंदर पॉसिबल है। सेकंड थिंग ये, सेक्शन जो 8 कंपनीज होती है वो सेंट्रल गवर्नमेंट यहाँ पे अप्रूव करके देता है, तो उसकी जो रिलायबिलिटी है, इसकी जो क्रेडिबिलिटी है वो काफ़ी ज़्यादा हाई होती है। लोग उसके अंदर डोनेशन ज़्यादा करते हैं, आप डोनेशन ज़्यादा एक्सेप्ट कर पाते हैं, तो डोनर्स के लिए, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स के लिए, सभी के लिए एक ट्रस्ट फैक्टर यहाँ पे बढ़ जाता है। इसके अलावा गाइस एक प्रॉपर यहाँ पे लीगल स्ट्रक्चर आपको मिल जाता है और जहाँ पे कोई भी हाई कैपिटल की आपको रिक्वायरमेंट नहीं पड़ती है। अब गाइस बात करते हैं कि पर्पस क्या होना चाहिए जब भी आप Section 8 कंपनीज बनाना चाहते हैं और लॉ के अंदर जो इसको डिफाइन करता है। तो देखिए अगर आप कॉमर्स, आर्ट्स या साइंस को प्रमोट कर रहे हैं, आप स्पोर्ट्स में एजुकेशन या रिसर्च जैसी कोई चीज़ के अंदर यहाँ पे काम कर रहे हैं, आप सोशल वेलफेयर हो गया, रिलीजन हो गया, चैरिटी वगैरह से रिलेटेड कुछ काम करना चाहते हैं, आप एनवायरनमेंट को प्रोटेक्शन करना चाहते हैं, या ऊपर मैंने आपको जो भी ऑब्जेक्ट्स बताए उससे रिलेटेड यहाँ पे कोई काम करना चाहते हैं, तो आप सिंपली Section 8 Company यहाँ पे बना सकते हैं। बस इसका जो एम ये होना चाहिए कि अगर Section 8 Company यहाँ पे प्रॉफिट्स वगैरह कमा रही है तो इसके जो प्रॉफिट है वो केवल जो Section 8 Company के जो ऑब्जेक्टिव है उसी को फुलफिल करने में होने चाहिए। कोई भी इसका जो डायरेक्टर है, इसका जो मेंबर वगैरह है या इसके जो शेयर होल्डर्स है बेसिकली वो एज ए डिविडेंड यहाँ पे कभी भी विड्रॉल नहीं कर पाएंगे इसके प्रॉफिट्स को। देखिए अगर मैं रियल यहाँ पे बेनिफिट्स की बात करूं, पहली बात मिनिमम कोई भी कैपिटल की रिक्वायरमेंट नहीं है, जितना भी आपके पास में पैसा है आप बिल्कुल शुरुआत कर सकते हैं Section 8 कंपनीज की। टैक्स के आपको बेनिफिट मिल जाते हैं अगर आपका Section 8 Company 80G और 12A के अंदर का रजिस्ट्रेशन है तो आप जितनी भी यहाँ पे इनकम कमाएंगे, चाहे प्रॉफिट वगैरह भी कमा रहे हो, पूरा का पूरा यहाँ पे आपका टैक्स फ्री रहता है। इसके अलावा इसके अंदर कोई भी स्टैम्प ड्यूटी वगैरह आपको पे नहीं करनी पड़ती, ना कि एमओए के ऊपर ना कि एओए के ऊपर, बिल्कुल आपके लिए फ्री रहता है। इसके अलावा इस आपकी सेपरेट लीगल एंटिटी हो जाती है आपके मेंबर से, यानी अगर मेंबर कोई भी लुढ़क भी जाता है, मान लीजिए उसकी डेथ वगैरह हो जाती है, उसके बावजूद भी Section 8 कंपनीज यहाँ पे चलती रहेगी। आपकी लिमिटेड लाइबिलिटीज रहती है, इसका मतलब ये है कि आप पर्सनल लाइबल नहीं है कोई भी कंपनी के लॉसेस वगैरह के लिए, आपकी जो लाइबिलिटीज वगैरह वो यहाँ पे सेपरेट रहेगी। जितना आपने शेयर यहाँ पे सब्सक्राइब किया है उतनी आपकी लाइबिलिटीज वगैरह रहती है। प्लस मैंने जैसे बताया कि आपको क्रेडिबिलिटी यहाँ पे बिल्कुल मिलती है, सेंट्रल गवर्नमेंट से यहाँ पे आपको अप्रूवल मिलती है, तो यहाँ पे डोनर्स के लिए, गवर्नमेंट एंटिटीज के लिए, सभी के लिए आपकी जो क्रेडिबिलिटी है वो यहाँ पे इंक्रीज हो जाती है। इसके अलावा अगर आप यहाँ पे एटीजी और ट्वेल्व ए के अंदर अगर आप रजिस्टर्ड है तो यहाँ पे जो आपकी कंपनी को डोनेशंस वगैरह भी दे रहे हैं ना, उनको भी यहाँ पे टैक्स का बेनिफिट मिलता है। तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे डोनेशंस वगैरह मिलती है। अब इस बात करते हैं हम लोग कंपनी की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। तो देखिए मिनिमम दो परसेंट तो आपको चाहिए चाहिए कंपनी बनाने के लिए। और ये जो फाउंडर या डायरेक्टर है वो बेसिकली यहाँ पे कोई भी पैसा जो है विड्रॉल नहीं कर पाएंगे इस Section 8 Company के थ्रू, ना ही ये जो प्रॉफिट्स है वो डिस्ट्रीब्यूट हो सकते हैं। साथ में गाइस आपको एक अच्छा सा नाम यहाँ पे चूज करना पड़ेगा और आपका एक चैरिटेबल यहाँ पे ऑब्जेक्ट होना चाहिए जो एमओए और एओ के अंदर मेंशन होगा। तो देखिए अगर मैं नाम की बात करूँ ना, कुछ नाम ऐसे हैं जो जो आप अपने नेम के अंदर यहाँ पे लगा सकते हैं। जैसे अगर मैं फॉरम्स की बात करूँ तो अगर आप एक सोशल नॉलेज या सोशल डिस्कशन जैसा कोई Section 8 Company बना रहे हैं तो आप उसको अडॉप्ट कर सकते हैं। फाउंडेशन जो है micro finance company social welfare लगाते हैं। फेडरेशन की बात करूँ, अगर आप एक स्कूल चला रहे हैं, क्लब्स चला रहे हैं, यूनिवर्सिटी वगैरह चला रहे हैं तो उस केस में आप यहाँ पे अडॉप्ट कर सकते हैं। एसोसिएशन हो गया, जैसे लेबर का एसोसिएशन, ट्रेड एसोसिएशन, चैम्बर्स हो गया, अगर आप साइंस, आर्ट्स या ट्रेड को यहाँ पे प्रमोट कर रहे हैं तो आप चैम्बर्स वगैरह वर्ड जो है यूज में ले सकते हैं। अब गाइस बात करते हैं कि Section 8 Company के लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट रहती है। तो देखिए जितने भी यहाँ पे डायरेक्टर्स या मेंबर्स बनने वाले या शेयर होल्डर बनने वाले हैं सभी का पासपोर्ट साइज फोटो लगेगा, साथ में आईडी प्रूफ चाहिए होगा जैसे कि आधार कार्ड वगैरह हो गया। इसके अलावा लिस्ट चाहिए होगी कौन कौन यहाँ पे डायरेक्टर बनेगा, कौन कौन यहाँ पे प्रमोटर्स वगैरह बन रहा है, कितने यहाँ पे शेयर होल्डर्स वगैरह बन रहे हैं। इसके अलावा गाइस जहाँ पे भी आपका रजिस्टर्ड ऑफिस होगा उसका आपको रेंटल एग्रीमेंट चाहिए होगा अगर वो प्रीमाइस रेंट के ऊपर है तो। और अगर लेट सपोज वो सेल्फ ओन्ड है तो उसके अंदर आपके प्रॉपर्टी के पेपर्स हो गए और साथ में इलेक्ट्रिसिटी बिल कॉपी या फिर वाटर बिल की कॉपीज वगैरह हो गई। अब गाइस बात करते हैं कि प्रोसेस क्या है। तो पहली चीज तो ये लोगों को मैं ये क्लियर करना चाहूंगा कि सेक्शन जो 8 कंपनी है वो आप खुद नहीं बना सकते हैं, चाहे आपको प्रोसेस यहाँ पे मालूम भी चल जाता है तो आप खुद इनिशिएट नहीं कर पाएंगे। आप अगर आप केवल प्रोफेशनल एक प्रैक्टिसिंग चार्टर्ड अकाउंटेंट है, कंपनी सेक्रेटरी है या सीए में वगैरह है तो तभी आप यहाँ पे इनिशिएट कर पाएंगे, क्योंकि यहाँ पे जो प्रोसेस है उसके अंदर कई जगह पे आपको एक चार्टर्ड अकाउंटेंट वगैरह का अटेस्टेशन वगैरह करना पड़ता है, तो वो आप खुद यहाँ पे फुलफिल नहीं कर पाएंगे अगर आप एक सीए वगैरह नहीं है तो। तो गाइस स्टेप 1 के अंदर जितने भी यहाँ पे डायरेक्टर्स वगैरह यहाँ पे बनने वाले हैं उन सभी का एक डिजिटल सिग्नेचर चाहिए होगा, तो पहले आपको वो अप्लाई करना पड़ेगा। जैसे वो आपको मिल जाता है फिर आपको डिन के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। डी I R three करके एक फॉर्म होता है एमसीए की पोर्टल के ऊपर। तो गाइस ये एमसीए की वेबसाइट होती है, यहाँ पे आपको सिंपली साइन अप वगैरह करना पड़ता है। उसके बाद में D I R three K Y C form यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं। डिन नंबर आपको यहाँ पे सिंपली तरीके से मिल जाता है। उसके बाद में गाइस आपको एक फॉर्म I N C जो है 12 भरना पड़ता है। ये स्पेशली होता है application for the grant of the licence under section 8, और इसके अंदर काफी सारे अटैचमेंट वगैरह लगते हैं, तो ये आपको फिलअप करके जो है बेसिकली सबमिट करना पड़ता है आरओसी को। उसके बाद में आरओसी क्या करता है, आपको एक फॉर्म I N C 16 करके होता है जिसके अंदर आपको लाइसेंस नंबर मिल जाता है Section 8 Company का। फिर गाइस लास्ट में क्या होता है, जैसे आपको I N C 16 यहाँ पे मिल जाता है, एक स्पाइस प्लस करके एक फॉर्म आता है, उसके अंदर काफी ज्यादा अटैचमेंट वगैरह लगते हैं जो भी मैं आपको आगे बताऊंगा। काफी सारे फॉर्म्स वगैरह होते हैं तो वो आपको फिलअप करके आरओसी को सबमिट कराने पड़ते हैं।
और आरओसी अगर यहाँ पे सेटिस्फाइड होता है तो सिंपली आपको एक सर्टिफिकेशन ऑफ इनकॉर्पोरेशन यहाँ पे आपको प्रोवाइड कर देता है, जिसके अंदर आपका सिन नंबर और आपका पैन नंबर भी आजकल मेंशन होता है। देखिए इस फॉर्म की बात करूँ तो काफी सारे फॉर्म होते हैं, जैसे स्पाइस प्लस फॉर्म, जैसे इनकॉर्पोरेशन का फॉर्म हो गया, आईएनसी 12 अगर आपको सेक्शन 8 का लाइसेंस चाहिए तो आपको ये फॉर्म फिलअप करना है, 13 हो गया एमओए के लिए, 14 हो गया एक प्रैक्टिसिंग चार्टेड अकाउंटेंट डिक्लेरेशन देगा, आईएनसी 15 हो गया, आप हर एक बंदे से एक एप्लीकेशन डिक्लेरेशन वगैरह फॉर्म दिलवा रहे हैं। इसके अलावा आईएनसी 16, 22, DI 2 हो गया, DI 3 हो गया, DI 12 हो गया। तो ऐसे कई सारे यहाँ पे फॉर्म्स हैं जो यहाँ पे सेक्शन 8 कंपनी के अंदर कंट्रीब्यूट करते हैं। अब देखिएगा इस बात करते हैं मुद्दे की कि भाई इसकी फीस कितनी लगने वाली, कितनी कॉस्ट लगने वाली है। तो पहली चीज आप खुद नहीं कर पाएंगे। दूसरी चीज़, अगर आप प्रोफेशनल को भी हायर करते हैं तो देखिए यहाँ पे गवर्नमेंट के भी यहाँ पे थोड़े बहुत यहाँ पे खर्चे हैं। जैसे अगर आप डीएससी और डेन वगैरह बनवाएंगे तो उसके अंदर मान लीजिए तीन हज़ार रुपये का खर्चा आ जाता है। इसके अलावा ये दो परसेंट की मैं बात कर रहा हूँ। इसके अलावा अगर आप कंपनी का नेम रिजर्वेशन वगैरह कराते हैं तो उसमें भी हज़ार रुपये का खर्चा आ जाता है। नोटरी स्टैंपिंग के अंदर दो हज़ार रुपये का खर्चा आ जाता है। M O A, A O A, government की जितनी भी फीस या इनकॉर्पोरेशन की जो फीस लगती है उसमें भी आप छः से आठ हज़ार रुपये का खर्चा मान के चलिए। इसके बाद में यहाँ पे जो सीए अपनी एक प्रोफेशनल फीस वगैरह चार्ज करते हैं जो मार्केट रेट में अराउंड आठ से दस हज़ार रुपये समथिंग यहाँ पे चलती है। और इससे भी अगर आप कम कॉस्ट वगैरह जो है अगर करना चाहते हैं तो आप ऑनलाइन सर्च वगैरह कर सकते हैं। प्लस अगर आप हमारी कंपनी के थ्रू भी यहाँ पे अवेल करना चाहते हैं तो मैं एक लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जहां से आपको एक इंस्टेंट बेसिकली बहुत ही कम कॉस्ट यहाँ पे जो है कोटेशन वगैरह मिल जाएगा। अब गाइस बात करते हैं कि यार एनुअल कंप्लायंसेस क्या है। एक बार अगर आपने कंपनी बना ली, करंट बैंक अकाउंट वगैरह भी ओपन कर लिया, डोनेशन वगैरह आप रिसीव वगैरह करने लग गए, तो एनुअल कंप्लायंसेस वगैरह क्या है? तो देखिए आपको दो मीटिंग करनी पड़ेगी साल भर के अंदर। ये बेसिकली ऑन पेपर रहती है। आपको बुक्स ऑफ अकाउंट मेंटेन करने पड़ेंगे, P and L balance sheet वगैरह ये सब कुछ बनाना पड़ेगा, ऑडिट रिपोर्ट सीए बनाएगा, इनकम टैक्स फाइलिंग्स वगैरह भी होगी, AOC 4, MGT 7, ROC filings वगैरह होती है जो आपका सीए वगैरह जो है करके देता है। इसके अलावा जो एडिशनल कंप्लायंसेस वगैरह भी होते हैं, अगर मान लीजिए बारह डबल ए और एटीजी के अगर आपके पास में बेनिफिट्स है तो उसके भी कुछ एडिशनल कंप्लायंसेस होते हैं। तो ये सारी चीज़ें बेसिकली आप जो भी जिसको भी यहाँ पे चार्टेड वगैरह को अपॉइंट करेंगे तो वो सारी यहाँ पे आपको फुलफिल करके देता है। तो गाइज आप अब लोगों को सारी चीज़ें यहाँ पे सेक्शन 8 कंपनी से रिलेटेड यहाँ पे समझ में आ गई होगी। अगर स्टिल अगर आपके कोई भी डाउट्स है, अगर आप एक कंसल्टेंसी लेना चाहते हैं MyOnlineCA के थ्रू, तो उसकी लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। प्लस वहां से आप सिंगल क्लिक के ऊपर एक कोटेशन वगैरह भी हमारे कंपनी के थ्रू यहाँ पे मंगवा सकते हैं। So guys hope you like this video, please subscribe channel. अगर कोई भी डाउट्स है तो कमेंट बॉक्स में भी आप बता सकते हैं। Thank you guys, thank you very much.